नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करती हूं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने आपके अपने एपिसोड में Astro OPD में। टेंशन हो रखी है आजकल, बहुत टेंशन हो रखी है। अ, बेटा है मेरा और अ, देखती हूँ आसपास क्या हो रहा है। बेसिकली ये मेरी टेंशन नहीं है, हर माँ की टेंशन होगी, हर पिता की टेंशन होगी कि दिमाग पता नहीं बच्चों का कहाँ पे जा रहा है। कहते हैं ना कभी-कभी बुद्धि जो है वो ख़राब हो जाती है, बुद्धि भ्रष्ट भ्रष्ट हो जाती है, ऐसे वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं हम। लेकिन बात यह है कि बच्चों के ऊपर नज़र रखनी तो ज़रूरी है, लेकिन बच्चों को आज आजकल ये भी बर्दाश्त नहीं हो रहा कि माँ बाप भी उनके ऊपर नज़र रख रहे हैं। आजकल वो प्रिवेसी टैग जो है वो बहुत ज़्यादा है, बच्चों की फ़िक्र बहुत हो रही है, माहौल बहुत ख़राब हो रहा है। क्या होता है जब बच्चा गलत राह पे जाता है? क्या होता है जब आपका डर जो है वो सच होने लगता है? क्या होता है जब आपको पता भी नहीं चलता और बहुत देर हो चुकी होती है? ऐसा क्या होता है और इसको बचाने के लिए क्या करना है? आज जिसके जिसके बच्चे हैं वो ये एपिसोड ज़रूर देखें। नीचे अपॉइंटमेंट नंबर्स लिखे हुए हैं, इन पे कॉल कीजिए और अपॉइंटमेंट लीजिए, मिलने आइए। इसके अलावा गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात होगी, टिप ऑफ द डे के बारे में बात होगी, लेकिन पहले ये सवाल जो है ये बहुत अहम है, ये पूछेंगे। बहुत ही संजीदा एपिसोड होने वाला है। अ, स्वागत कर लेते हैं, बहुत बहुत स्वागत है सुनील जी।
नमस्कार जी। नमस्कार जी।
अ, सुनील जी, बच्चों के लिए टेंशन बहुत ज़्यादा होती है, जैसे जैसे माहौल है, जैसे क्राइम रेट बढ़ रहा है, तो मुझे लगता है कि बच्चों की बुद्धि भी उस हिसाब से चल रही है। जो जैसे गाने देखते हैं, जैसी फिल्में देखते हैं, जैसा घर में ओटीटी प्लेटफॉर्म देखते हैं, सब कुछ चल रहा है, उस पर कुछ सेंसर नहीं है, तो बच्चों का जो माइंड है और तरह से डेवलप हो रहा है।
जी।
डर लग रहा है, इसका कुछ बुद्ध से लेना देना है?
बुध से डायरेक्ट लेना देना जी, क्योंकि बुध ना बुद्धि है, बुद्धि। ये जो माहौल चल रहा है सभी जानते हैं, मुझे इसके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत है नहीं है, लेकिन मैं उस टॉपिक पे बोलूँगा जो मेरा सब्जेक्ट है और आपके काम की चीज़ है। बात मैं करूँगा बुध की। बुध बुद्धि है, बुद्धि। दो डिपार्टमेंट कुंडली के अंदर बुध के पास है, तीन नंबर और छह नंबर, यानी कि मिथुन और कन्या, दो राशियां। और बुध बड़ा अहम जो है रोल यहां निभाता है। लाल किताब कहती है कि सभी ग्रह एक साइड पे हो जाए, बुध ना खराब हो किसी का, सब खराब हो जाए लेकिन बुध ना किसी का खराब हो, क्योंकि अगर बुध खराब हो गया तो तीन जगहें जो हैं वहां का रास्ता दिखाता है। पहला वीरानगी, दूसरा जेल, तीसरा पागलखाना। बुध कुंडली में खराब हो जाए तो ये तीन चीजें जो हैं ये आपको देखने को मिलती हैं। सो, सभी ग्रह एक साइड, बुध एक साइड। बुध कम्युनिकेशन आपका, खास करके तीसरी राशि जो है मिथुन राशि जो है, ये आपका कम्युनिकेशन है, वे ऑफ टॉक है, गाड़ी चलाने का तरीका है, पड़ोसी हैं आपके, बुध कम्युनिकेशन का कारक है। कम्युनिकेशन से ही सारे जो हैं झगड़े शुरू होते हैं। सारे फसाद की जड़ कम्युनिकेशन है। इसका मतलब ये नहीं है कि बोलना बंद कर दें, नहीं। सारे फसाद की जड़ जुबान है, सारे फसाद की जड़ हमारी ईगो है, सारे फसाद की जड़ हमारा मैं है। सो बुध इसमें बहुत रोल अदा करता है। बड़ी बड़ी अगर जंग हुई है उसके पीछे क्या रहा है? Communications, weak communications, bad communications. World war हो, जा, हो जाती है, देश आपस में भिड़ जाते हैं। हुआ क्या? इसने ऐसा बोल दिया, कम्युनिकेशन, बुद्धि, समझ। हालाँकि विजडम जो है वो जुपिटर है, गुरु है। बुद्धि, बुध, जो बुध ग्रह है ये चंद्र का इलेजिमेंट चाइल्ड है। सो अपने आप में एक हीन भावना ये लेके पैदा हुआ। इंटेलिजेंट बहुत है बुध, जिसका अच्छा हो कुंडली में वो बहुत इंटेलिजेंट, ऐसे लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत इंटेलिजेंट। अब वो इंटेलिजेंस कहां काम कर रही है, दैट डिपेंड्स, वो डिपेंड करता है आपकी कुंडली के अंदर। बुध अगर अच्छा हो गया तो इंटेलिजेंस तो है ही है, वो आपकी अच्छी जगह पे चली जाएगी। अच्छे ग्रहों का किसी की इसकी दृष्टि आ जाती है, गुरु की दृष्टि अगर बुध के ऊपर आ जाए, क्योंकि बुध गुरु जो है वो नेचुरली अच्छे अच्छाई के कारक है, उनका खुद का होना ही बहुत अच्छा, अच्छाई को बयान करता है। बुध की के ऊपर अगर गुरु की दृष्टि हो तो बुध संभल जाता है, वरना बुध के ऊपर rahu की दृष्टि अगर हो जाए या rahu का कॉम्बिनेशन इकट्ठे बन जाए, या नीच के rahu के साथ कहीं बुध बैठा हो, या नीच के rahu की दृष्टि बुध के ऊपर आ रही हो, या आपस में किसी तरह का संबंध इन्होंने बनाया हो, नक्षत्र एक्सचेंज हो रखे हों, तो बुध बुध है वो सुपर इंटेलिजेंट होता है, सुपर इंटेलिजेंट। लेकिन वो किस फील्ड में होगा ये आपकी कुंडली में के ग्रह बताएंगे। अगर तो वो चला गया किसी बहुत अच्छी कंपनी में, कोई आईटी कंपनी मान लीजिए, तो अपना दिमाग पूरा वहां झोंक देगा और कंपनी को कहां से कहां ले जाएगा। लेकिन अगर उसका दिमाग कहीं खराब हो गया, कहीं उसको ये दिमाग में आ गया कि मुझे यहां से पैसा नहीं मिल रहा, मुझे किसी और जगह से पैसा इकट्ठा करना है, तो वो जुगाड़ लगाना शुरू कर देगा। जितने साइबर क्राइम्स होते हैं ये किसी ना किसी की इंटेलिजेंस की वजह से हो रहे हैं, दिमाग की वजह से हो रहे हैं। फोन पे बातें करते करते किसी के अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं, एक बात करते करते किसी से ऐप डाउनलोड करवा दी और उसकी अकाउंट खाली कर दिया। ये अल्टीमेटली है क्या? है तो इंटेलिजेंस ना, है तो दिमाग ना। ब्रेन बहुत शार्प है लेकिन गलत रास्ते पे चला गया हुआ है। नीच बुध की ये निशानी है। अब नीच बुध की सुन लीजिए। बुध जाके गुरु की राशि में नीच हो गए, गुरु पाइसिस में मीन के अंदर नीच क्यों हो रहे हैं? क्यों? What is the reason? Reason ये है कि बुध जो है वो कम्युनिकेशन के कारक है। बोलना, बहुत ज्यादा बोलना। सर्टन फॉर्मूलाज होते हैं, सर्टन चीजें होती हैं जिसके अंदर बुध से हम डिसाइड करते हैं कि इंसान बोलता कैसे है।
जल्दबाजी बोलता है, स्लो बोलता है। अगर मंगल के साथ बुध हो तो इफेक्ट कुछ और आएगा, rahu के साथ बुध हो तो इफेक्ट कुछ और आएगा, तेज तेज बोलने वाला होगा, स्टैमरिंग इशू आ जाएंगे। बुध खराब हो स्टैमरिंग इश्यूज आते हैं। Autism बुध के साथ जुड़ा हुआ है, बुध जुपिटर के साथ जुड़ा हुआ है Autism. सो बुध अगर अच्छा हो गया और अच्छे ग्रह की दृष्टि इसके ऊपर हो गई तो बच्चा इंटेलिजेंट है और बड़े अच्छी जगह वेल प्लेस्ड हो जाएगा, व-, व-, अच्छी जगह से इसको नौकरी मिल जाएगी, अच्छी जगह वो काम कर लेगा, बड़ा अच्छा व्यापारी बन जाएगा। 3 नंबर लगन वाले वैसे भी व्यापारी हुए हैं बहुत तगड़े, ये व्यापारी, व्यापार की ही राशि है, ट्रेडर की राशि है। और इस पे अगर, अगर किसी बैड ग्रह की, किसी बुरे ग्रह की दृष्टि अगर आ जाती है तो मान के चलिए कि ये इंसान क्राइम वर्ल्ड में चला जाएगा और वहां पे जाके अपनी इंटेलिजेंस का जो है वो शो ऑफ करेगा, अपनी इंटेलिजेंस सारी क्राइम में जाके डाल देगा। जुगाड़, एक लॉ बना, लॉ को तोड़ना कैसे है? बुध, खराब बुध। नीच का क्यों हुआ? बुध का काम है बोलना, कम्युनिकेट करना। अब वो कम्युनिकेशन का कारक कहां चला गया? पाइसिस में। अब पाइसिस राशि किस चीज की है? आइसोलेशन की। पाइसिस राशि वो जगह की राशि है जो आपने पहले कभी ना देखी हो। सो पाइसिस में चला गया। आपने एक बोलने वाले बच्चे को, एक बोलने वाले बड़बड़ करने वाले इंसान को, हर वक्त बोलने वाले इंसान को डाल दिया आइसोलेशन में, उसका वहां पे गुजारा नहीं है, पागल हो जाएगा वो वहां पे। सो बुध एक बच्चा है, उसका बिहेवियर बच्चे जैसा है। बुध की अपना कोई वजूद नहीं है। बुध जिसके साथ बैठता है वैसा बिहेव करता है। बुध कुंडली के अंदर अकेला पड़ा हो, फर्स्ट हाउस में, सेवंथ हाउस में, लगन पे ऊपर इसकी दृष्टि आ रही हो, लगन में बैठा हो, या सेवंथ और वन को दृष्टि दे रहा हो किसी तरीके से, पहले में बैठ के या सातवें में बैठ के, तो वो impotency के इश्यूज आते हैं। बैड बेड लाइफ, बुरे रिलेशनशिप हो जाते हैं, रिश्ते, रिश्ते खराब हो जाते हैं, मियां बीवी का रिश्ता खराब हो जाता है, बिकॉज impotency के कारक भी हैं। सो बुध का नीच हो जाना कहीं ना कहीं अच्छा नहीं है। आइसोलेशन में चला गया एक वैसा इंसान जो बोल, जिसको आदत ही बोलनी थी, हर वक्त बोलने की आदत थी, वो आइसोलेशन में चला गया। आइसोलेशन में जाके बुध बहुत डिस्कम्फर्ट लेवल में चला जाता है और वो फिर वो कुछ करता है जो समाज के हित में नहीं होता, एक पागलों जैसा बिहेव हो जाता है। बुध प्रभावी लोग ना ऐसे ऐसे डिसीजन लेंगे जिंदगी में कि देखने वाला कहेगा ये कैसे पागलों जैसे डिसीजन ले रहा है, ये कैसे पा-, पागलों जैसी बातें कर रहा है, लेकिन उसको अच्छा लग रहा है। बचपना है ना, बुध बचपना है। बुध की दशा शुरू हो जाए तो इंसान के पहले 6 साल खराब जाते हैं, फर्स्ट, फर्स्ट 6 इयर्स खराब जाते हैं। बहुत हाई लेवल की जो मेहनत रहती है, चाहे बुध जैसा मर्जी पड़ा हो कुंडली के अंदर, हाई लेवल की वो रहती है, अ, मेहनत, हाई लेवल की। क्योंकि जब बुध की दशा शुरू होती है तो मान के चलिए कि जिंदगी का 180 डिग्री जो है इसका वो चेंज हो जाता है, लाइफ का नजरिया चेंज हो जाता है। बुध एक्टिव होता है 29 इयर्स के, 29 इयर्स से, 9 इयर्स से लेके 35 साल तक अगर बुध की दशा चल भी रही है, अंतर लगा हुआ है, बुध लगन में है आपके, ट्रांजिट में बुध लगन में आ रहा है, तो वो दशा आपकी बहुत स्ट्रगलफुल जाने वाली है। अगर 29 पे आप जाके स्टार्ट करते हो तो 29 से लेके 35 साल तक ये दशा आपको खराब करती है, ये एज आपको खराब करती है। इस एज में संभलना बहुत जरूरी होता है। इस एज में अगर भटक गया इंसान, हालांकि ये वो टीन एज नहीं है, लेकिन ये बुध की एज है कि 29 साल तक तो मैंने करके देख लिया जो मैंने करना था, अब मैं कुछ और करके देखता हूं, इससे तो कुछ हुआ नहीं तो मैं ये करके देखता हूं। लॉर्ड बुद्धा 29 साल तक अपने घर से बाहर नहीं निकले, क्योंकि जब उन जो पैदा हुए थे उनको ज्योतिष, उनके फादर को ज्योतिषियों ने कहा था कि इनको बाहर का दुख ना देखने देना, इनको बाहर का समाज ना देखने देना, तकलीफ क्या होती है इनको पता नहीं होनी चाहिए, दुख क्या होते हैं इनको पता नहीं होनी चाहिए। क्यों? इनकी कुंडली में वैराग्य है, इनकी कुंडली में संन्यास है। अगर ये वहां बाहर चले जाते हैं, अगर इनको दुख का एहसास या आभास हो गया तो ये वैराग्य में चले जाएंगे। और वही हुआ, 29 साल के बाद वो अपने घर से बाहर निकले और उन्होंने वो हर वो चीज़ देखी, बीमारी देखी, बूढ़ा इंसान देखा, उसने तकलीफ देखी, दुख देखे उन्होंने, और वो वैराग्य में चले गए। और उसी वजह से पूजे जाते हैं, क्योंकि उन्होंने संदेश दिया फिर संसार को कि ईश्वर कहां पे, भगवान कहां है। सो बुध का ठीक होना बड़ा जरूरी है कुंडली के अंदर। बुध कुंडली में खराब हो, बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है इंसान की। बुध चंद्रमा is very bad combination in horoscope. कुंडली के अंदर बुध का चंद्रमा का कहीं कॉम्बिनेशन बन जाए, दृष्टि में आ जाए एक दूसरे की, एक दूसरे के नक्षत्र एक्सचेंज हो रखे हों, एक दूसरे के साथ बैठे हों, तो बहुत बैड इफेक्ट देते हैं। क्योंकि बुध को चंद्र से नफरत है, चंद्र को बुध से नहीं है, बुध को चंद्र से नफरत है, इलेजिमेंट चाइल्ड है। सो बुध का कुंडली के अंदर सही होना बड़ा जरूरी हो जाता है। और जिसकी कुंडली में बुध अच्छा हो वो व्यापारी बनते हैं, जिनकी कुंडली में बुध बहुत खराब हो वो लोग व्यापारी बन ही नहीं सकते, नेगोशिएशन नहीं आती करने की। बुध क्या है? बुध नेगोशिएशन भी है, नेगोशिएशन नहीं करनी आएगी। और जो व्यापारी नेगोशिएशन नहीं कर सकता वो व्यापार कर ही नहीं सकता। जिसको ये नहीं पता कि मैं प्रॉफिट कैसे निकालना है वो व्यापार कर ही नहीं सकता। मिथुन लगन वाले खास करके, मैंने बहुत बार पहले भी बताया, आज फिर बताऊंगा, मतलबी होते हैं। उठाइए किसी की कुंडली, दिमाग में रन कीजिए, चेक कीजिए, बुध इनका 3 नंबर लगन कहाँ लिखा हुआ है, तीन नंबर, तीन नंबर लगन की कुंडली है, चेक कीजिए, ऐसे इंसान मतलबी होंगे। अपने मतलब के लिए जो भी करेंगे अपने मतलब के लिए करेंगे। पैसे की बात इनसे करो, बहुत ध्यान से सुनेंगे। जहां पैसे की बात नहीं हो रही, कोई और चीज की बात हो रही है, धर्म की बात हो रही है, वहां से कट लेंगे। सो बुध कुंडली के अंदर इंप्रूव होना, अच्छा होना बहुत जरूरी है। बुध कुंडली के अंदर अगर अच्छा हो, बच्चा इंटेलिजेंट होता है, अच्छी इसकी वॉइस होती है, डिपेंड करता है कि कौन सा ग्रह साथ बैठा हुआ उसके, अच्छी वॉइस होती है, आर्टिस्ट होते हैं। ये लोग वो काम करते हैं जो हाथ से किए जाते हैं। थर्ड हाउस आपके हाथ में है, कंधा, हाथ, नेक। सो हाथ से लिखने वाले, पेंटिंग करने वाले, आर्टिस्ट जो अपने हाथ से काम करते हैं, पोइट, पोइट जो पोइट हुए हैं, मुंह से बोलते हैं, ये बुध अच्छे की निशानी है। और अच्छे बुध वाले व्यापार भी कर सकते हैं, अच्छे बुध वाले आर्टिस्टिक भी होते हैं। शुक्र अगर साथ में जुड़ जाए बुध के तो आर्ट किसी और लेवल पे चला जाता है। अगर लेकिन बुध ही हो तो वो बड़े क्रिएटिव होते हैं, आइडियाज बहुत होते हैं इनके पास, एक ही बार में कुछ चीज़ देख के ड्रॉ कर देंगे। ये अच्छे बुध की निशानी है। कम्युनिकेशन बहुत अच्छा है, दुनिया को जीतना जानते हैं बातों से, सिर्फ बातों से। इंटरमीडिएट होते हैं, दो पक्षों का झगड़ा हो बीच में खड़े होकर फैसला करवा देंगे। बुध वेरी गुड बुध, बहुत अच्छा बुध। लोग बुजुर्ग जो होते हैं उनका बुध काफ़ी अच्छा हो चुका होता है, तजुर्बा उनको ज़िंदगी का मिल चुका होता है, तो आमतौर पे बुजुर्गों के लेके जाया जाता है जब दो पक्षों का झगड़ा हो, हो रखा हो कि ये बंदा तो दोनों की सुन के बीच का सोल्यूशन अपने तजुर्बे से निकाल देगा। सो वो बुध अच्छे की निशानी है। बुध आइसोलेशन में चला जाए, बारहवें घर में चला जाए, बुध बैड परफॉर्म करता है। और यहाँ पे एक वो बनता है, एक नेचर बनती है बच्चे की, जिसमें वो दिमाग उल्टा चलना शुरू हो जाता है। उल्टा दिमाग जो है वो समस्या का घर है, वो किसी तरफ भी कोई भी अपना दिमाग लगा के अपनी इंटेलिजेंस से कोई भी गलत काम कर देगा। अगर गुरु की दृष्टि हो फिर थोड़ा बचा रहता है, अगर गुरु की दृष्टि ना हो, rahu की दृष्टि हो, मंगल की दृष्टि हो, तो फिर ये परफॉर्मेंस बैड ही रहती है इसकी। सो बुध को कुंडली के अंदर ठीक करना बड़ा ज़रूरी है। एक कॉमन सी रेमेडी है बुध के लिए, आप सभी कर सकते हैं, बिकॉज बुध ऐसा एक प्लेनेट है जो आपको ना हमेशा यंग रखता है। इसका बुध अच्छा होना, वो अपनी उम्र से छोटे दिखते हैं। मैंने अभी टीच भी किया, ये अपने एक लेक्चर में टीच भी किया, वो ढाई साढ़े तीन घंटे की क्लास थी ये, तो मैं आपको बस शॉर्ट में बता रहा हूँ कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। साढ़े तीन बड़ी डीपली इस चीज़ को मैंने एक्सप्लेन किया अपनी क्लास में। सो बुध अच्छा करना हो, आंवले का सेवन कीजिए। अगर आपको डॉक्टर ने मना नहीं किया हुआ, किसी वजह से खट्टाई खाने से मना नहीं हुआ आप, तो आप आंवले का सेवन कीजिए। ये आज का टिप भी है और आज का उपाय भी है और बुध के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है। आंवले का सेवन लीजिए, कीजिए। स्टैमरिंग इशू हो, बच्चा बोल बोलते वक्त अटक रहा है, तो आप आंवले के साथ, आंवले के पाउडर के साथ मिश्री मिक्स करके देना शुरू कीजिए, स्टैमरिंग इशू खत्म हो जाते हैं। वो एक करके देखिए, इससे रिजल्ट आपको जरूर देखने को मिलेगा। दूसरा, आंवले का पाउडर रूटीन में खाना शुरू कीजिए, कभी आपको आपके फेस के ऊपर कभी बुढ़ापा नजर नहीं आएगा। आप सत्तर साल के भी हो जाओगे तब भी लगोगे कि ये इंसान पचास साल का है। ये आंवले के गुण है। और ये बुध जो है, बुध वो प्लेनेट है और उन प्लांट्स को रिप्रेजेंट करता है जिनके ऊपर फूल या फल नहीं लगते, जैसे तुलसी प्लांट हो गया, बैम्बू प्लांट हो गया। सो बुध कुंडली के अंदर होना बड़ा जरूरी है। घर के अंदर तुलसी होनी बड़ी जरूरी है। लोग कहते हैं लाल किताब में लोगों ने गलत इंटरप्रेट कर दिया और बोल दिया तुलसी घर से बाहर निकाल दो। जिनकी तुलसी घर से बाहर निकली व्यापार ठप हो गए।
घर के अंदर हम बैम्बू रखते हैं, मेरे, मैं अपने ऑफिस में बैम्बू रखा हुआ है, टेबल पे लोग बैम्बू रखते हैं, क्यों? व्यापार फ्लरिश हो। अपने टेबल पे बैम्बू का छोटा सा, जो छोटे बैम्बू आते हैं, उसको ग्लास के जार में पानी डाल के रखिए, वो पॉजिटिविटी जो है वो रिमूव करते हैं, आपको देते हैं, और नेगेटिविटी जो है वो एब्जॉर्ब करके रिमूव करने की कोशिश करते हैं। वो उसका नेचर है, उस प्लांट का नेचर है, बुध का नेचर है, अच्छे बुध का नेचर है। सो ये रेमेडीज कीजिए, कुंडली दिखाइए किसी को भी, किसी को भी दिखाइए, बुध का इलाज कराइए, क्योंकि खराब बुध तहस नहस कर देगा, पूरा पूरा सत्यानाश कर देता है जो आपका खराब बुध होता है।
तो बुध की ताकत और बुध जहाँ पे कमज़ोर हो तो क्या होता है, सुनील जी ने बहुत ही तफसील से, बहुत ही एक्सप्लेन्ड वे से आपको जो है वो बता दिया। आ, मुझे इन एपिसोड्स की यही खास बात लगती है, अगर मैं भी इनको देखती हूँ दोबारा जाके, सोशल मीडिया पे भी देखती हूँ जाके, मैं दोबारा एक बार देखती हूँ, तो मुझे यही बात लगती है कि कोई बच्चा भी हो वो भी समझ ले। इसमें बातें चाहे कुंडली की हों, बातें चाहे ज्योतिष की हों, लेकिन बहुत ही आम भाषा में ये चीज़ें बताई जाती हैं जो कि सब क्लियर हो जाता है। तो अभी गुड लक रिपोर्ट रह ना जाए। आ, सूरज भाटिया हैं, लुधियाना से हैं, आ, कह रहे हैं एक तो मुझे मेरी गुड लक रिपोर्ट प्लीज़ जल्दी भेज दीजिए, मैं बहुत बड़ी प्रॉब्लम में हूँ। बोल रहे हैं कि आ, मेरी ज्वेलरी की शॉप थी और भाई ने, भाई और मैं इकट्ठे बैठते थे, और लेकिन भाई ने धोखे से उसको अपने नाम करवा लिया। मैं बहुत विश्वास करता था, जॉइंट फैमिली में रहते थे, लेकिन अब धोखे से उन्होंने अपने नाम करवा लिया। मैंने दोबारा भी कुछ और बिजनेस शुरू करने की कोशिश की, लेकिन सेटल नहीं हो पा रहा।
जी ज़रूर, आपकी कुंडली मैं देखूंगा, देखते हैं क्या इसमें इश्यूज हैं, और मुमकिन हो आपकी कुंडली यहाँ पे चुनी जा चुकी है, मुमकिन हो तो अपने ब्रदर की डिटेल्स भी जरूर भेजिएगा, बिकॉज दोनों का अगर एनालिसिस होगा तो उससे मैं काफ़ी क्लोज रिजल्ट पे पहुँचाऊँ, पहुँच जाऊँगा और आपको अच्छे से गाइड कर पाऊँगा।
तो आज की टिप ऑफ द डे क्या कहती है?
आज का टिप ऑफ डे मैं बुध का दे चुका हूँ बीच में, अगर फिर भी आप कहते हैं टिप ऑफ द डे चाहिए तो मैं फिर देने को तैयार हूँ। बुध अच्छा करना हो, मूंग की दाल लीजिए, साबुत मूंग जो हरे रंग वाली होती है वो लीजिए, और उसको आपने चलते पानी में बहाना है। कैसे बहाना है? ओवरनाइट इसको पानी में भिगो के रखिए, थोड़ा पोर्शन पंछियों को डाल दीजिए, ओवरनाइट यानी कि बुधवार, थोड़ा पोर्शन पंछियों को डाल दीजिए, थोड़ा सा आप, अगर आपका बुध, दो चीज़ें हैं इसमें, अगर बुध अच्छा है तो पंछियों को डालिए, अगर बुध नीच का है, खराब है, तो इसको चलते पानी में बहाइए। सो नेगेटिविटी जो है रिमूव होती है पानी से, पानी चलता पानी सारी नेगेटिविटी बहा के ले जाता है, इसलिए कहते हैं चलता पानी कभी गंदा नहीं होता, ना कभी खराब नहीं होता। तो नेगेटिविटी वहां बहानी है। अगर बुध नीच के हैं, खराब के, खराब हैं, तो चलते पानी में उसको भी डाल दीजिए। अगर बुध अच्छे हैं, उसको बैलेंस करना है तो सिंपल सा तरीका है, आप बुध को, बुध के लिए आप ये पंचों को डालिए। हो सके बुध खराब हो तो बीच में से 97 डेज के लिए नाक भी छिदवा सकते हैं। सोने की पिन इसमें डालनी होती है, बुधवार के दिन इसको छिदवाना होता है और सत्तानवे दिनों के लिए इसको डालना होता है, उसके बाद इसको रिमूव कर दीजिए, इससे बुध आपका अच्छा होता है।
तो इतनी अच्छी सी टिप जो है वो आपको दे दी गई है। बहुत कम ऐसी टिप्स जो हैं जो देखने और सुनने को भी मिलती हैं, लेकिन ये बात पक्की है कि जब आपको कुछ ऐसा बताया जाता है, ये भी बहुत ही रिसर्च के बाद, बहुत ही पढ़ाई के बाद, बहुत ही तजर्बे के बाद ऐसी चीज़ें जो हैं बताई जाती है। सो किया कीजिए, अपना ध्यान रखिए। अगले एपिसोड में हाजिर होते हैं। धन्यवाद।